Friends, welcome to my channel. देखिए, आज मैं आपके लिए ये design लेके आई हूँ। ये मोटा design है, ये देखिए, ये ladies के लिए और gents के लिए दोनों के लिए ये design. ये मैंने gents sweater में बनाया है। देखिए, बहुत ही सुंदर design है, बहुत ही प्यारा design है। और ये रॉन्ग साइड से कुछ इस तरह से दिखता है। ये देखिए, आप इसको किसी में भी डाल सकते हैं। तो आइए हम बताते हैं आपको कि ये, ये बेल वाला मोटा design कैसे डलता है। देखिएगा, ये मैंने, आप कोई भी बॉर्डर बना सकते हैं। ये मैंने सिर्फ उल्टा उल्टा बनाया हुआ है। तो आइए, इसमें मैंने ये बाईस फंदे डाले हैं और मैं आपको बताऊंगी ये कि ये बीच वाला design कैसे डलता है। तो देखिए, ये जो हमने साइड में फंदे लिए हैं उल्टे वाले, तो ये लेते हैं हम पहले। ये पांच फंदे हम उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच फंदे हम उल्टे बनाएंगे। उसके बाद धागा उधर करेंगे और ये जो बीच वाले फंदे हैं सीधे वाले, ये हमारे बारह फंदे हैं। तो बारह फंदे हमने सीधे बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। ये हमारे बीच वाला जो है ये, ये हमारे बारह फंदे हैं। उसके बाद फिर हमारे ये पांच फंदे हैं। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये जो मैंने बीच में सीधे फंदे डाले हुए हैं, आप इनकी जगह ये वाला मोटा वाला design भी डाल सकते हैं नज़दीक नज़दीक से। मैंने ये थोड़ा सा दूर दूर डाला हुआ है। ये हमारी सेकंड सिलाई है। सेकंड सिलाई हमने पूरी उल्टी ही बनानी है। सेकंड वाली सिलाई हम पूरी उल्टी उल्टी बना के कंप्लीट कर लेते हैं।
ये हमारी सीधी साइड से और ये हमारी थर्ड सिलाई है। तो थर्ड सिलाई को भी हमने फर्स्ट की तरह ही बनाना है। पाँच फंदे हमने उल्टे बनाने हैं, फिर हमने धागा पीछे करके बारह फंदे हैं जो हमने सीधे बनाने हैं। बारह फंदे हमारे सीधे हो गए, आगे धागा करेंगे और जो ये पाँच फंदे हैं वो हमने उल्टे बनाने हैं। ये हमारी चौथी सिलाई है उल्टी साइड से, तो ये हमारी पूरी उल्टी कंप्लीट करेंगे हम बना के। ये हमारी सीधी साइड से और ये हमारी पांचवी सिलाई है। तो पांचवी को भी हम जैसे हमने तीसरी सिलाई बनाई थी उसी तरह से बना लेनी है। ये पांचवी सिलाई हमारी कंप्लीट हुई। आते हैं हम छठी सिलाई पे। छठी सिलाई भी हमारी पूरी उल्टी उल्टी बनेगी। ये देखिए हमारी छह सिलाई पूरी हो गई हैं। अब आते हैं हम इसकी सातवीं सिलाई पे और हमारी ये सीधी साइड है तो ये सिलाई भी हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे।
उल्टी साइड से हमारी आठवीं सिलाई आठवीं सिलाई पूरी हमने उल्टी उल्टी बनानी है तो वो बना के हम कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए, ये सीधी साइड से और हमारी नौवीं सिलाई है। ये देखिए, नौवीं सिलाई पे हम क्या करेंगे, पाँच फंदे जो हमने उल्टे हैं वो उल्टे ही बना लेने हैं। ये देखिए, अब देखिएगा, जो हमारे ये बारह फंदे हैं उनका हम पहले आधा आधा करेंगे तो हमारे छः फंदे जो हैं एक बार इधर कर लेंगे, यानी तीन और ये तीन छः। तो क्या करेंगे हम, तीन छः फंदे को हम ऐसे निकाल लेंगे। ये देखिए ऐसे। फिर जो ये पीछे वाले फंदे हैं वो हम इस नीडल में ऐसे डाल लेंगे पीछे की साइड से, ऐसे। और जो ये आगे वाले थे वो हम इस वाले नीडल में ऐसे डाल लेंगे, इस तरह से। फिर ये वाले फंदे हम पूरे इस वाले नीडल में डाल लेंगे। हमने ट्विस्ट कर दिया है और ये हमारे छह फंदे हैं। इन छह फंदों को अब हम सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। ये देखिए छह फंदे हमने बना लिए हैं। अब इसी तरह से ये जो छह फंदे हैं इनको भी हमने ऐसे ही करना है। तो इनको भी हमने नीडल से निकाल लिया है। ये देखिए, अब ये वाले नीडल से हम पीछे वाले जो है ये हम ऐसे तीन फंदे ऐसे डाल लेंगे और इस नीडल से हम जो ये आगे वाले हैं ये डाल लेंगे। अब ये जो तीन फंदे थे वो इस वाले नीडल में हम वापस से डाल लेंगे ऐसे। अब हम इन छह फंदों को बना लेंगे सीधा। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। देखिए यही बारह फंदे हमारे जो हमने छः छः का जोड़ा करके ये ट्विस्ट किया है। अब जो हमारे उल्टे फंदे हैं पाँच, उनको हम बना लेते हैं उल्टा उल्टा।
ये देखिए, टोटल ये हमारा दस सिलाई का design है। तो ये हमारा एक पैटर्न यहाँ तक कंप्लीट हो चुका है। अब आते हम इसकी ग्यारहवीं सिलाई पे उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेते हैं। उल्टी सिलाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब आते हैं हम इसकी फ़र्स्ट सिलाई पे। तो इसी तरह से हमने जो यहाँ से स्टार्ट किया था नौ सिलाई, उसी तरह से हम यहाँ पे बना लेते हैं। उसके बाद फिर एक बार और आपको दिखाएँगे। वही पाँच फंदे जो हमने उल्टे बनाने हैं, उसके बाद जो बारह फंदे हैं वो हम सीधा सीधा बनाएँगे। फिर लास्ट वाले पाँच फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। ये देखिए इस तरह से उल्टी सिलाई पूरी हमने उल्टी ही बनानी है। ये देखिएगा, इसी तरह से हमने ये नौ सिलाई जो है वो हम आपको नौ सिलाई निकाल के फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिएगा, हमने नौ सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब आते हैं हम इसकी दसवीं सिलाई पे। ये पांच फंदे हमने उल्टे ही बनाने हैं। धागा उधर करके जो हमने बारह फंदे लिए थे उसके हमने छः फंदे लेने हैं पहले। तो छः फंदे का हम ट्विस्ट करेंगे। तो ये देखिए हमने छः फंदों को हमने सिलाई से निकाल लिया है। ये देखिए ऐसे। अब ये तीन फंदे हम इस वाली नीडल में ऐसे डाल लेंगे। उसके बाद ये जो आगे वाले फंदे हैं वो हम इस वाली नीडल में तीन फंदे डाल लेंगे। अब इन तीनों को हम वापस ही इस नीडल में डाल लेंगे ऐसे। अब हम छह फंदों को सीधा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। ये देखिए छह फंदे हमारे हो गए। अब हमने ये जो छह फंदे हैं इनका भी हमने ट्विस्ट करना है। तो इन छह को भी हम निकाल लेंगे नीडल से, और जो ये वाले फंदे हैं पहले हम इस नीडल में ऐसे डाल लेंगे, और जो ये आगे वाले फंदे हैं वो वापस हमें इस नीडल में डाल लेंगे।
ऐसे। वापस से ही हम इसमें ऐसे डाल लेंगे। ये देखिए, अब इनको हमने सीधा बनाना है। तो एक, दो, तीन तीन, ये चार, पाँच और ये छः। ये हमारे छः फंदे हो गए और छः ये थे हमारे तो हमारे बारह फंदे हो गए। अब लास्ट के जो उल्टे फंदे हैं वो हमने उल्टे ही बनाने हैं। आते हैं उल्टी सिलाई पे, उल्टी हमने पूरी उल्टी ही बनानी है। ये देखिएगा, ये हमारे दो पैटर्न, दो design हमारे कंप्लीट हो गए हैं। कितना सुंदर, कितना प्यारा design लग रहा है ये। ये देखिएगा, आप इसको ladies cardigan में और gents sweater में डाल सकते हैं। बहुत ही इजी है और देखने में बहुत ही सुंदर है। ये देखिएगा, आप भी डालिए इसको और हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हमारी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सो प्लीज़ हम बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। Thank you.